Good morning class. The Great India now today we will start with the Great Indian Desert. यहाँ देखिए यहाँ पे द की स्पेलिंग रॉन्ग लिखी है। It is T H E T H R लिखा है that is wrong okay now the Great Indian Desert पहले तो हम बात करेंगे you can see here यहाँ पर आपकी बुक में मैप दिया है और इसमें इंडिया का सिर्फ़ इंडियन डेजर्ट का पोर्शन अलग से इन्होंने शो करा है। ये आपका कहाँ पर है? ये नॉर्दर्न प्लेन्स है और नॉर्दर्न प्लेन्स के जस्ट इधर साइड आप देखेंगे तो यहाँ पर इंडियन डेजर्ट आपका लाई करता है। That is in Rajasthan. Rajasthan का आपका थोड़ा एरिया जैसे जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर एंड गंगानगर, ये एरियाज आपके इंडियन डेजर्ट के अंदर आते हैं। Now we will start with the reading. It lies to the west of the Great Northern Plains. अभी मैंने आपको बताया कि ये ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स के वेस्ट साइड में लाई करता है। It occupies a major part of the state of Rajasthan covering 61% of its geographic area. ये सब बहुत बड़ा एरिया राजस्थान का कवर करता है, that is about 61%। उसका राजस्थान का 61% एरिया सिर्फ Great Indian Desert ही कवर करता है। It is also known as Thar desert. इसको हम और क्या बोलते हैं? Thar desert. It is one of the world's biggest desert. पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट ये माना जाता है। This desert is covered with sandy soil. ये जो डेजर्ट है ये पूरा किससे कवर्ड है? सैंडी सॉइल। यहाँ की सॉइल कैसी है? सैंडी, बालू वाली सॉइल है। It is the hottest and driest region of India. यहाँ का जो टेम्परेचर रहता है वो बहुत ही गर्म रहता है, बहुत हॉटेस्ट है ये एरिया और कैसा है? ड्राइएस्ट, बिल्कुल सूखा। यहाँ पे बारिश भी बहुत कम होती है। It lacks in water, और यहाँ पर पानी की भी बहुत कमी रहती है। Some streams appear during the rainy season but they disappear after the season. क्या होती है? कुछ जो स्ट्रीम्स हैं, कभी कभी स्ट्रीम्स मतलब छोटे छोटे जो तालाब छोटे छोटे हैं वो कभी कभी रेनी सीजन में भरे हुए दिखाई देते हैं, पर जब सीजन चला जाता है रेनी सीजन तब उसके बाद वो भी गायब हो जाते हैं। किससे? जो जो बालू होती है उससे वो भर जाते हैं। These streams do not have enough water so they dry up and disappear into the sand. देखिए यहाँ पे लिखा है कि जो स्ट्रीम्स होते हैं इनमें ज़्यादा पानी नहीं होता है, इसलिए जब ये किससे भर जाते हैं, किससे छुप जाते हैं? सैंड से। The Thar desert is also famous for inland drainage. जो थार डेजर्ट है वो इनलैंड ड्रेनेज के लिए भी बहुत ज़्यादा फेमस है। इनलैंड ड्रेनेज क्या होता है? Inland drainage is that system जिसमें पानी को अंदर स्टोर किया जाता है, बहुत ही अंडरग्राउंड लेवल पे पानी स्टोर होता है।
वहाँ ये थार डेजर्ट इसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ेमस है। और ये इनलैंड ड्रेनेज वाला जो पानी होता है, ये इन फ्यूचर जब पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है तो इस पानी का यूज़ किया जाता है। Luni is the only large river of this desert. देखिए यहाँ पर आप मैप में देख भी सकते हैं, this is Luni river और ये Luni river is the large river, सबसे सिर्फ एक यही एक रिवर है, बहुत बड़ी रिवर जो डेजर्ट में आपको देखने को मिलती है। Hence it has very little vegetation, इसीलिए यहाँ का जो वेजिटेशन है मतलब कि जो क्रॉपिंग सिस्टम है, जो पेड़ पौधे हैं, वो बहुत ही कम है। The annual temperature ranges from 0 degree centigrade in the winter season to over to over 50 degree centigrade in the summer season. यहाँ का जो एनुअल टेम्परेचर रेंज है वो क्या है, सम विंटर सीजन में यहाँ का टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है and in summer season 50 degree centigrade का टेम्परेचर यहाँ पर पहुँच जाता है। Okay, now this is all about the Great Indian Desert. Thank you class.